बरसत के मोसम में इतनी बारिस होने के बाद जब बारिस रुपती है तो लोग खते हैं, बड़ी गर्मी हो रही है, बड़ा गरम हो रहा है, वर्षया कही प्रकार की होती है, मुसलाधार बारिस रुप रुप कर होने वाली बारिस या रिम जीम बारिस, कितने सारे लोगों के मूँ से ये शब्द निकलते हैं, इतनी बारिस होने के बावजूद भी कितना गरम हो रहा है, आखेर पानी किदर भह जाता है, कली तो इतनी बारिश हुई और आज इतना गरम, जब बारिश होती है तब बड़ा अच्छा लगता है, रास्ता भी खुद से बाते करता है, मुझे भी बड़ी गर्मी हो रही है, लेकिन मैं बताओं तो किसे बताओं, मैं बहुत जर रहा हूँ, मैं बहुत तप रहा हूँ, आखिर बरसात का पानी किदर जाता है, उसका उपयोग क्या सब इदर उदर बह जाता है, क्या बरसात का पानी जमिन में आपसाओं होता है, क्या नहीं ना, अभी ये हाल है, तो आने वाले दिनों में क्या होगा बता नहीं सकते, बरसात का उस्तो पानी जमीन में यापसाग करने से या संचीत करने से ना इतनी गर्मी होती नई इमारत या नए मकान या कोई फ्लैट स्कीम रही तो पहले रेन हर्वेस्टिंग का हमने विचार करना चाहिए हर साथ बारिस का पानी बचाने की हम सबीने कोशिश करनी है जहाँ पहाड़ी एरिया है वहाँ पर छोटे छोटे गड़े खुद कर या छोटे तालाब खुदने से बरसात का कुस्तो पानी जमा रहेगा या संचीत रहेगा जमिन में बरसात का पानी जमा रहने से या संचीत रहने से या आपचा करने से गर्मी का प्रमान भी कम हो सकता है जो पहाड़ी एरिया है वहाँ पर भी कुछ ऐसी सोई करनी चाहिए जहां बरसात का पानी बहुत सारा संचीत हो जाहें वर्षया रुतू भी किसी को हानी पहुचाती है तो किसी को लाप भैंकर बाड़ आने से भी कापी सारे लोगों का नुपसान होता है चाहे कुछ भी हो जाए बच्चे परसात के दिनों में फूटबाल का बड़ा आनन्द लेते हैं मज्या लेते हैं इसी बाणे ये गाना रिम चिम किर सावन सुलग सुलग जाए मन भी आच इस मौसम में लगी कैसी अगन ला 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 पहिने भी यू तो बरसे थे बादल बहले भी यू तो भीगा था आच इस ला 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 पहले भी यू तो बरसे थे बादल पहले भी यू तो भीगा था आच ल अब अकबर सक्यो सजड सुलग सुलग जाए मन भीगे आच इस मौसम में लगी कैसी अगन ला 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 ल